अरे मोन दादा आप साप करते रहोगे और लोग कच्रा करते रहेंगे अरे कुछ ने होगा इस देश का देखा हाँ हो सकता है बस थोड़ी और सफाई करने पड़ेगी कैसे यह अपका खत आया है किसका है किसे भारत ने भेज़ा है भारत हमारा गाव में तो कोई भारत है नहीं मैं किसी भारत को नहीं जानती बड़ लोग शायद कोई पहचान वाला हो सदर प्रणाम शायद आप मुझे पहचानते नहीं हो पर मैं आपको जानता हूँ बहुत करीब से कई बार कही जगह ओपर हम मिल भी चुके और हर मुलाकात एक याद बनती के याद है जब वह मिश्रा की बीवी जब को इसे एक बुड़ा फेक रही थी तब आपी ने तो उ कांधी चौराय के सामने वाली दिवार पर जब आदमी थूख रहा था तब आप ही निते उसे रोका था किसी दूसरे ने फेका हुआ कच्रा जब आपने उठा कर कच्रे के डिब्बे में डाला था न तब मुझे बड़ा गर्ब महसुस हुआ था कि आज का नौजवान भी मेरी इतनी कदर करता है आपके बहुत ऐसाने मुझ पर नहीं तो बला कौन सो च्टा इन चोटी चोटी बातों के बारे में मैं शुक्र गुजारू आपका मेरी इतनी इज़त करने के लिए मैं शुक्र गुजार हूँ मेरी तरक्की के खातिर आपके इस चोटे कदम के लिए मैं शुक्र गुजारू मुझे महान बनाने के लिए आपका प्री ये भारत देख प्रिये भारत सचबत बताओ मौन दादा मतलब मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से मुभरको मौन दादा अरे अपना दिल साब हो रहा है हाँ पर आओ रेख खत देना बाकी है अब कौन ये आपका खत आया है किसी भारत ने बेजा है जोदी तोर डाक्षोने के उनाशे तमें एकला चलो रे जोदी तोर डाक्षोने के उनाशे तमें एकला चलो रे एकला चलो एकला चलो एकला चलो रे आईए गांधी जी के बताय हुए कदमों पर चलें और एक स्वच्छ और सुन्दर भारत की रचना करें जोदी तोर चलो रे